मास नोचने वाले दान, हड्या चबाने वाले जबडे, जहर भरे डंक, खाल उतार देने वाले पंजे, जानवरों की दुनिया में जिन्दा रहने के लिए ज़रूरी है हर हद तक जाना। यहां होते हैं हमले, जानवर लगाते हैं घात, और जानवर जुन्ड में शिकार करते हैं, अकेले भिड़ जाते हैं और धोखा देते हैं, पर इस सब के अलावा यहां जिन्दा रहने का मतलब है खुद को खतरनाग बनाना, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह किलर इंस्टिंक्स क के आज के एपिसोड में हम देखेंगे, मौत, जहर, यह गुदरत की सबसे कम मात्रा में सबसे ज्यादा नुकसान पहुचाने वाली चीज है, यह जानलेवा हथियार, जमीन और समंदर के सैंक्रों छोटे बड़े जानवरों के पास पाया जाता है, जहर जलाता है, तडपाता है और अंदर से गलाना तक शुरू कर देता है, इस खौफनाक हथियार को यह रूप लेने में हजारों साल लग गए, जहां एक और शाक्स और शेर जैसे जानवर इनसानों में सबसे ज्यादा डर पैदा करते हैं, वहीं जहर इनसान के लिए मौत, नुकसान और तबाही का खौफ बन कर आता है, हर साल सैंक्डों हजारों लोग जहरीले डंग की तकलीफ का सामना करते हैं, जहर जैसा खौफनाक हथियार घुमावदार दातों में पाया जाता है, जो किसी और सदी के लगते हैं, बिच्चू ये काम पलग जपकते अपने डंग से कर देते हैं, जबकि छिपकर रहने वाले कांटे काफी ग जलाता है, आज के Killer Instincts के एपिसोड में हम मिलेंगे तीन ऐसे जीवों से जिनके जहरीले डंग दुनिया भर के लोगों के दिलों में खौफ पैदा कर देते हैं, सबसे पहले हम जाएंगे ट्रॉपिक्स में, एक ऐसे ड्रैगन से मिलने जो अपने नाम पर खरा उतरता है, Giant Komodo Dragon, दुनिया की सबसे बड़ी चिपकली, इसके बाद घनी जारियों में सामना होगा आज तक के सबसे खौफनाक सांपों में से एक से, Black Mamba, जिसे कहते हैं मौत का फरिष्टा, और सबसे आखिर में चलेंगे रेगिस्तान, जहां तलाश करेंगे Death Stalker Scorpion की, जानवरों की दुनिया में इसे अपने घुस से और दर्दनाक तंग के लिए जाना जाता है, आज के तीनों हमलावरों की ताकत है, जहर, जो बेहत खतरनाक है, तो मिलने के लिए तयार हो जाए, कुद्रत के तीन सबसे जहरीले किलर्स से, किलर इंस्टिंक्स में!